आज हम बनाने जा रहे हैं एक ब्यूटिफुल सा ड्रीम कैचर आज ये बताते हैं आपको इसे बनाने के लिए खिन चीजों की जरॉत होगी आपको चाहिए कलर बीट्स ये देखें फ्रेंड्स और ये एक ठर्ट चाहिए आपको फैदर छोटे फैदर और कुछ बड़े फैदर चाहिए फैदर के कलर आप अपनी हिसाफ से ले सकते हैं और या आपको चाहिए दो मैटल रिंग एक छोटा एक बड़ा या आप एक ही साइज की ले सकते हैं जैसे आपको अवलेबल हो फैविकोल और सीजर सबसे पहले आप मैटल रिंग को लीजी और इसमें इस धागे से इस तरह से नौट बानने के बाद धागे को इस धागे को इस रिंग में अंदर बाहर ऐसे लपेटिए देखेए फ्रेंड़ यह कुछ ऐसा दिखिएगा जभी बन कर तैयार हो जाएगा तो यह ऐसे दिखिएगा फिर इसमें एक नौट लगा कर अपने हिसाब से इसमें थोड़ी थोड़ी दूर छोड़कर इसमें धागे से ऐसे नौट बनाते जाई और यह यह देखिए ये रिंग तयार होने के बाद कुछ ऐसी दिखेगी और अगर इसमें दूरियां कम जादा रह गी हो तो इसे आप अपने हिसाब से अज़स्ट कर लीजे और एक्स्टरा धागे को कट कर दीजिए वहाँ पर एक नॉट लगा दीजी और इसे गुलूगन से से क्यूर कर दीजी ग्लोगन या फैविकोल से भी आप से क्यूर कर सकते हैं ये देखिए फ्रेंट उसके बाद इस धागे के मेडिल पार्ट से आप देखिए एक और नौट लगाई है और जैसे पहले बनाया था वैसे ही दूसरा लेयर भी इसमें कम्प्लीट कीजिए ये पूरा एक मकडी के जा जैसा बनके तयार हो जाएगा रिंग ये देखिए फ्रेंट्स ये कुछ ऐसा देखेगा इसको आपको फिर दुबारा से यही प्रोसिस करके पूरा रिंग को पूरा अंदर तक कवर कर कम्प्लीट होने के बाद रिंग को देखिए यह मैंने दो रिंग बना कर तयार कर ली है अब इन्हें आपस में अटाइच करने के लिए एक छोटा सा धागा लीजिए और इसमें कुछ बीट्स डालिए और बड़े वाले को ऊपर रखिए और इस धागे को ग्लूगन से सिक्य दाल लगे और इसके बाद इसमें बीट्स डालिए डालने के बाद आप छोटे रिंग को इसके नीचे अटाइच करिए यह देखिए फ्रेंट्स अटाइच करने के बाद यह कुछ ऐसा दिखेगा यह देखिए फ्रेंट्स इसके बाद आप एक धागा लीजिए और धागे डाल कर उन्हें अपने हिसाब से इस ड्रीम कैचर पर लगा लीजिए आप जितने मर्जी ये स्ट्रिंग्स लगा सकते हैं ये आपके उपर डिपेंड करता है ये देखें फ्रेंड ये बनने के बाद आपको कुछ ऐसा दिखेंगा अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे कि आपको नॉटिफिकेशन मिलती है थैंक्यू फो वाल जाएं